शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें मम्मी जी, पापा ची, पुआ जी, आर्थी, सोन्या, कहाँ है आप सब जल्दी आईए? क्या हो बिटा? क्या हुआ क्यों आस्मान सर पर उठा लियो? बताती हूँ कीती जल्दी से ताहँची और वरुणजी को उपर लेख आओ, जल्दी, जल्दी आओ लेकिन बताओ तो हुआ क्या है? फुआ जी, अभे हरे, शर्दा, क्या हुआ हमारे अभे कौः? अभेले अभी अपने पंगे जपता ही है तबहभी सच में दीदू, आपको यखीन है? हाँ, कीर्टी, हाँ, मैं सच किया रही है, मैंने खुद देखा है मैं दॉक्टर साल को फोन करता है हालो, हाँ, दॉक्टर साल, मैं आनूस तिर पाटी बोला हूँ अभे तिर पाटी का फादर, डॉक्टर साब, आप वोरण घर आजएए, अभे मैं हरकत हुई है हाँ, जल्दी आए, प्रीज कीर्टी, इसका मतलब तो यह है न, कि वो मेरी बाते सुन सकते हैं और तब यह उनने अपनी पलके जपकाई यह अभे ऐसे ही पलके जपकाई जपकाई किसी दिन मेरी पलके हमीशा के लिए बंद कर देगा अभे हम सब यहां पर ऐसे खड़े क्यों है अंदर चलिए न, अब ऐसे बात करने की कोशिश करते है चलिए, चलो अभे बेटा अभे बेटा, अभे बात करना अपनी मा से तेखना बेटा कितनी बेसबरी से हम इंतजार करें कि कब तू मम्मी मम्मी बोलके उठेगा और हमारे पास हाएगा बेटा, हमारे लिए थोड़ी तो कोशिश कर ले, एक बार, बस एक बार बलक जपका दे अपनी, बस एक बार कि गर रहे तू? कियो नाटक कर रहे है? अपने बाई के लिए एक बार बलके जपकाना भाई अपने बार, बार बलक जपकाना भाई जब के चपकाते बेटार, ये पते हो एक हो रहा है, एक हो सकता है आप है ठख गए होंगे, उन्होंने पहली बार कोशिच की है नहीं से लिए, लेकिन आप सबको तो मुझ पर विश्वास है ना, बस करिये दीदू, बस करिये, क्या कर रही है, देखे अपने आपको क्या हालत बना लिए आपने अपनी, दीदू भावनाओ में आप इतनी अंदी हो गई है ना, कि आपको ऐसे वहम होने लगे हैं नहीं, नहीं केर्थी, मेरा यकीन कर, मैं जानते हो मैंने क्या देखा है, मैं सच कहरे हूं, टॉक्तर डॉक्तर देखिये नब हाँ मैं मैं सच कहह रही हूँ मेरा यकीन हीजिये मैंने देखा है अप है को पलक जपकाते हूए ठीक है मिसिस तरपाथि मैं एक बार जाज कर लेता हूँ देखिये आप लोग इन्हें घर लेके आए इस उमीद के साथ कि शायद यह ठीक हो जाए इसलिए आप लोगों को वहम भी हो सकता है कि इन्होंने कुछ हरकत की आप लोगों की तसल्ली के लिए मैं कुछ टेष्ट लिख देता हूँ आप लोगों कर देखिये आप लोगों कर देखिये आप लोगों कर देखिये अच्छा मैं चलता हूँ कुछ रहे तो आप लोग फोन करियेगा शाथा बेटा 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 अपनी उमीद पर भरोसा रखिये और बागी सब महतरानी पर छोड़ दीजे देखियेगा वो आपकी प्रात्ना जरूर सुनेंगी कीर्थी चाहे कुछ भी कहें अभै पर मैं जानती हूँ मैंने जो देखा ना वो कोई वह मेही था आपको ठीक होना होगा अभै जिफ मेरे लिए ले परिवार के हर संदसे की उवीद आपसे जुड़ी है अभै आपको ठीक होना होगा अभाबी जी अब आपकी इस उमीद को ऐसा चकना चूर करना पड़ेगा कि फिर कभी किसी चीज के लिए उचलने की कोशिश ही ना करें और अब है तो कभी उथने से रहा क्योंकि मैं कभी ऐसा होने ही नहीं नहीं दूगा अरे पर आज तक तो ऐसा कभी नहीं हुआ है कि आप राशन भरना भूल गया हूं अरे एक दाना भी नहीं घर में खाना कैसे पनेगा तानुचरी जब तक आप बताएंगे नहीं क्या चाहिए क्या नहीं हमें कैसे पता चलेगा अच्छा, तो आप ये भी हम ही बताएंगे, तो आप क्या करेंगे, अरे सब कुछ हम ही करते रहें अरे, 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 ये क्या, हमारी भावी जो हमारे भाईया को फटकार लगा रही है, वो सिर्फ हमारे भाईया के लिए है, ये डोस पूरे महले के लिए अच्छा रितू, अब आप आ गई है ना, तो दो तीन ताना आप भी हमें सुना दीजे, वैसे भी हमारी बाद सब को गलत लगती है, या हमारी आवास बहुत उची ही लगती है, लेकिन हम जो कहना चाहते हैं, वो कोई भी समझता है तर्मिता जी, हम समझते हैं, आपकी बाद भी और आपकी परिशाने भी, एक लुका बेटा, इस हार आप में देखकर, आप अपने दुख को नराज की न बदनना चाहते हैं, तो हम क्या का रहे हैं अनुची, हम अब आप ही बताइए, कैसा लगेगा इत मा को, जिसका हसता, कह किलता, दोडता, भागता, बेटा, अचानक बेबस, आसहाए, बेजान, बिस्तत पे पड़ जाए, अरे तो आप तो बहुत समझदार हैं न, तो आप ही बताइए न, हम किस से जाके लड़ें, अरे किस के आगे हाथ पहलाए भी मागे अपने बेटे के लिए, अपने बेटे ममी जी, खुशी हो या तर, भावदाओं की जगह कोई नहीं ले सकता, ओपर से हम सब जाहे कितना भी दिखावा कर ले, मगर अंदर से हम सब समझते हैं, और, और आप तो माँ हैं, सबसे जाद हम आपकी बावना समझते हैं, मगर इस वक्त अभय के लिए हम सबको हिम्मत रखनी होगी, अभी पस हम सिर्फ माता रानी से ये प्राथ नहीं कर सकते हैं, कि वो अभय को चलनी ठीक करने, अभी, माता रानी ने अभय को मौत के मुझ से बाहर निकाला है, वो उसे ठीक भी कर देगी, अभय बहुत ज़्द फिर से दौडने लगेगा, अभी, हमारी श्रद्ध के अटोट भरोसे पर भरोसा रखे, वो कभी आपकी मम्ता को हाथनी नहीं देगी, अभी, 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 दो, कि खाने पे क्या बता हो, चल्दी से लिया आता हो, मुलना तुकान मारोच जाएगी, उसकी कोई ज़रवत नहीं है, चाचु, बेठा, ये सब? ये महिने बर का राशन है, चाची, माफ करना थोड़ी देर हो गई, आज ट्राफिक थोड़ा जादा था, बेठा, ये सब करने क्या से होते है, मैं तो जाए राथा नहीं जाएगी? चाचु, अगर अबे ठीक होता है, तो आप अबेगो भेशते हैं, ये खुद जाते हैं. तब की बात अलग होती है, चाचु? क्यों? मैं आपका बेटा रही हूं, चाचु? क्यों आपको भेटा हूं, चाचु? तुबे ठीक है, आपका बड़ा बेटा होने के नाथ है, जब तक अबे ठीक नहीं हो जाता, इस घर की भी जिम्मेदारी मेरी है परुण जी, दोनों घर के जिम्मेदारी का भार, अगर आप अपने सर पर उठाएंगे तो बहुत जादा हो जाएगा आप चिंता मत कीजिए, कुछ दिनों में मैं अपने लिए कोई जॉब ढून दूँगी उसकी कोई जॉब देशा था, मुझे एक करने था, और ये बार, ये बार तो हमेशा उच पे रहेगा अब एकि आज जो हालत है, कहीं ना कहीं उसका जिम्मेदार भी मैं ही काश, काश मैंने तैश में आके एक घर ना बेचाओ था काश रागनी, रागनी कभी इस घर में आया ही नहीं होती और काश, काश बाद यहां तक ना पहुँशती वरुन जी, ये जो कुछ भी हुआ ना, उसमें किसी की भी कोई गल्ती नहीं थी इन सब की जिम्मेदार वो, वो रागनी है, ये सब उसी का पाप है और फिर कभी, आप इसका दोशी खुद को नहीं मानेंगे ठीक, लेकिन कम से कम, उसे ये तो करने दोश्रत और आप भी तो अकेले, अब है पुरे परिवार का खयाल रखती फर्ज बाटने से ही न, परिवार बनता है आज तुझे देखकर, तभी भाई साब की यादा करें में कम, उनकी पर जाये तुझे रितु, आपके सोच में कोई हुई है, खाबी हले हमारे घर पे दुख के बादल जाये वाकर, उमीद की एक किरन हम महसूस कर सकते है और उसी उमीद की किरन से घर पे चाये हुए काले बादल हट जाएंगे हम चाहते हैं कि हमारे घर में ग्रव शांती की पूझा करें अरे, यह तो बहुत ही अच्छा सोचा है आपने हम सब मिलकर कली यह पूझा कर लेते हैं बिलकुल सही कह रही है भाबी हम जाते हैं कि जल से जल्द ये पूजा हो और अफे जल से जल्द तीक हो जाए बसे ही हमारी प्राक्तर और पूजा की तयारी की सारी जिम्मदारी मेरी आप अकेले क्यों गरेंगी? हम भी है ना? हाँ पूजा जी कल का दिन बाकी बहुत शुब होने वाला है हम सबके लिए तुक के बातलों के साथ दादबल कुनाल के चूच से भी पड़ता हो जाए अच्छा बाह न ढूल लिया है ना भे आपने पूरे दिन मुझसे अपनी सेवा करवाने का अब उट पी जाए है भे देखिया भे आप जानते हैं ना कि मैं कितनी जिद्धी हूँ अगर मैं जिद्ध करने पे आई ही ना तो अभी आपको गुद्गुदी लगा के मैं आपको उठा दूँगी यहां देना आपको अभी तक सौ रही है अभे उठिये आपको मीटिंग के लिए देर नहीं हो रही है शदब सोने दो यार अभे भे कहा कुछ कर रही हूं आपको प्यार से जगाने आई हूं शदब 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 मत करो शदब शदब अभ करो अभे यह चीटिंग ए चूड़िये एक का बगरो तुम भी मेरसार सोबचानी छोड़ी अबेर! शर्था हारे कि सुनिया सब ठीक तो है ना सुनिया बताना तो तुम्हें बहुत कुछ चाहती हुछ रता लेकिन जब तक मेरा शक यकीन में नहीं बदल जाता मैं तुम्हें और परिशान नहीं कर सकती सुनिया सुनिया मैं तुमसे कुछ पूछ रही हुँ बोलो ना क्या हुआ सब ठीक तो है कुछ नहीं शद्धा तुम घर में सब का इतना ख्याल रख रही हो अभहे का इतना ध्यान रख रही हो इन सब के बीच कोई तुमसे तो पूछी नहीं रहा कि तुम कैसी हो मैं बिल्कुल ठीक हूँ पहला मुझे क्या होगा और तुम देखना बहुत जल्दी ना मैं अब आपको भी ठीक कर दूँगी तुम्हारे साथ जिसमें पर ये किया है ना अबे उसे मैं छोडने वाली है उसका असली चेहरा कल सब के सामने हो स्ट्राइब स्सक्टष कर देखने सॉन्या तुम्ह ठीक हो ना तुम्हें लगी तो नहीं ना तुम ठीक हो ना सोन्या बहुत जद्धा मुझे कुछ नहीं हुआ मैं ठीक हूँ बिल्कुल तुम्हें कल सुबह उठके पूजा की तयारी भी तो करनी है तुम लोग सोजाओ गुट नाइक कुछ अजीब सा लग रहा है असा लग रहा है जैसे जैसे सुनिया को छुपा रही है मुझसे पूजा की पूजा की तो तेयार है आप एक बार बस देख लेजे जी अवश्ट देख लेते हैं आप सभी अपना इस्थान ग्राण कीजिए इसके बाद में पूजा की शुरू करते जी ओम स्री गणेशायन महा प्रारंबे निर्विक नमस्तो वसुदेवसुतम देवं कंसचानूर मर्दनम देव की परमानंदम कृष्णूम बंदे जगत गुरूम ओम अपवित्रहा पवित्रोवास सर्वाबस्थांगतो पिवाव यहिस्मरेत पुंडरी काच्यम सवाहिया प्यंतरह सुचि यहिस्मरेत पुम यहिस्मरेत विवावस्थांगतो झाल यह वही प्रेसले दे और इस पर वही लाल निशान पिया, इसका मतलब मेरा शक सही निकला, भे कहां गुनेखार गुनाल ही है, मुझे शद्धा को यह बताना होगा अहतां! शहता, शहतां! शहतां, शहतां! श्रुट्क долए सोनिया कहां गई अभी तो यहीं बैटी थी बाता रानी यह सपना जो अभी मैंने देखा यह तो वहम से भी जादा भायानक महसूस हुआ सबसे पहले मुझे सोनिया को देखना होगा यहीं वो किसी खत्रे में तो नहीं है अभी मेरा ब्रेसलेट यहाँ यह तो उस दिन गोडाउन में गिर गया था जब अभै के सर पे मारा था मैंने करें इसी को शब तो नहीं हो गया तो नहीं करना तो मारी बहन के साथ जे यह सी तोंगी किस्मत से टकराती उलजी लकीरों को सुल्ज हाती शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाएए शिमारू उमंग कर द्वेला दो प्राण से जेटान देखने लता है जब 살 झाएबर